हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तपिशन और स्वागत है आपका अपने गार्डनिंग चैनल में। तो आज मैं जैसे है ना सर्दी के अभी कुछ वेजिटेबल्स अभी मैं लगा रहा हूँ यहाँ पे बैक टू बैक जैसे कुछ प्लांट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो आज मैं लगाने वाला हूँ Radish, जो अपने mooli होती है वो लगाने वाला हूँ। पर उससे पहले मैं अपने पुराने जो मेरे seeds वगैरह लगाए थे उनका भी एक बार दिखाता हूँ यहाँ पे क्या कंडीशन चल रही है। तो यहाँ पे मैंने पालक वगैरह के बीज लगाए थे, इसमें जो बीज बीज का स्पेस है यहाँ पे वो मैंने सब में पालक लगा दिया यहाँ पे ऐसे में, ठीक है। पालक वगैरह लगाया यहाँ पे, कुछ मैंने इधर मेथी वगैरह के लगाए यहाँ पे, तो मेथी के भी जर्मिनेट हो चुके हैं यहाँ पे। इसमें आप देखेंगे यहाँ पे बारीक बारीक इसमें जो मैंने यहाँ पे लगाए थे, एक तो मटर वगैरह के लगाए थे, तो मटर के अभी जर्मिनेट हुए नहीं है। थोड़े से मटर के seeds मोटे भी होते हैं, हार्ड होते हैं, तो उनको थोड़ा सा जर्मिनेट होने में टाइम लग सकता है। तो अभी लगा रखे हैं मैंने यहाँ पे, देखता हूँ अगर उसमें जर्मिनेशन नहीं आएगा तो फिर दोबारा आपस में लगा दूंगा, मेरे पास कुछ पड़े हैं अभी एक्स्ट्रा। और तो उसके अलावा यहाँ पे मैंने और देखो इधर जैसे झीनिया वगैरह के लगाए थे यहाँ पे, और पिटूनिया के लगाए थे, तो इसमें seeds जर्मिनेट हो चुके हैं यहाँ पे। और इसके अलावा जैसे ये गेंदा है, ये तो गेंदे के यहाँ पे लगा रखे हैं, वो जर्मिनेट हो चुके हैं। इसमें थोड़ी सी मुझे मिट्टी फिल करनी पड़ेगी। एक्चुअली इसमें क्या हुआ ना दिक्कत कि यहाँ पे ना जब मैंने लगाए थे तो उसके बाद धूप वगैरह में मैंने थोड़ा सा रखा, जब थोड़ा बाद में रखा लेट, तो इनमें क्या होता था जैसे seeds वगैरह जर्मिनेट हो जाएँ और एक नॉर्मल हाइट पे जाए तो उसको धूप वगैरह दिखाना शुरू कर देना चाहिए। यहाँ पे देखो गाजर के लग रहे हैं इसमें यहाँ पे, और इसमें लग रहे हैं यहाँ पे चुकंदर की। आप देखेंगे तो यहाँ पे बारीक बारीक से निकलना शुरू हो चुके हैं इसमें ये, तो मैंने इसमें चुकंदर वगैरह लगाए थे। तो अब हम चलते हैं यहाँ पे mooli के लगाने वाले हम यहाँ पे, तो इसमें चलते हैं यहाँ पे। ऑलरेडी मैंने यहाँ पे देखो कुछ लगाए थे, तो ये जर्मिनेट हो चुके हैं यहाँ पे, आप देखेंगे तो इसमें मैं बाकी है तो इसमें मैं लगाऊंगा आज, और इसमें लगा रखे हैं यहाँ पे, तो ये भी जर्मिनेट हो चुके हैं। तो जो लगाए थे कुछ दो चार अभी जर्मिनेट नहीं होंगे, इनकेस देखते हैं होता नहीं होता। और कितने दिन में लगाएंगे, कितने दिन में जर्मिनेट आते हैं, वो सब चीज़ें मैं आगे डिस्कस करेंगे हम इसमें यहाँ पे। तो ये मैंने seeds निकाल ली इसकी यहाँ पे mooli के, तो इस पर यहाँ पे मैं एक एक करके स्पेस बना लूँगा पहले। जैसे इस तरीके से यहाँ पे स्पेस बना रखा है, थोड़ा सा डिस्टेंस वगैरह का ध्यान रखना, जैसे इसमें डिस्टेंस वगैरह है प्रॉपर यहाँ पे, तो उसका चीज़ का ध्यान रखना, क्योंकि क्या mooli जब बनेगी तो फिर आपस में अगर पास पास होंगे बीज यहाँ पे तो फिर दिक्कत आएगी उसमें ग्रोथ करने में। तो जैसे अभी कुछ ये seeds जैसे ये ख़राब हो गया, ये वाला कुछ ख़राब सा लग रहा है, ये वाला तो जर्मिनेट हो जाएगा, बाकी ऑलमोस्ट जर्मिनेट हो चुके हैं। जहाँ जहाँ पर जर्मिनेट नहीं हुए वहाँ पर मैं दूसरे seeds भी लगा दूँगा इसमें। यहाँ पर भी एक बनने को तैयार है, इस जगह लग रहा है कि निकल जाएगा, हाँ है अभी यहाँ पे, तो ये निकल जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे स्पेस बना लेता हूँ, छेद कर लेता हूँ इसमें, उसके बाद मैं सेट करता हूँ, फिर मैं आगे कंटिन्यू करता हूँ यहाँ पे। तो फाइनली हमने seeds लगा लिए यहाँ पे। देखो इसमें जहाँ जहाँ मैंने छेद करा है वहाँ वहाँ पे मैंने seeds डाल दी, जो एक्स्ट्रा seeds थे वो मैंने यहाँ पे इनमें डाल दी, जो जो यहाँ पे स्पेस खाली था, ठीक है। तो अब इनमें ध्यान के रखना है ना, seeds की साइज जैसे छोटी होती है तो seeds की जो साइज हो ना उससे बस उसके ऊपर डबल लेयर पे यहाँ पे फिल करना है हमें। और seeds ज़्यादा गहराई भी मत लगाना, वरना क्या करना seeds अंदर के अंदर ही वहाँ पे उसमें मतलब ख़त्म हो जाएगा वरना कई बार। तो इसको हम हल्का सा इसी से यहाँ पे दबा देंगे, इसमें ऊपर प्रेस कर देंगे ताकि seeds के ऊपर प्रेशर पड़ेगा तो seeds जर्मिनेट होने के लिए वहाँ पे उसमें करेगा ट्राई। अब देखो क्या होता है ना, इसमें mooli की seeds से नॉर्मली चार से पाँच दिन लगते हैं जर्मिनेट होने में। तो पाँच सात दिन का आप आइडिया लेके चलना कि पाँच सात दिन में नॉर्मली इसके seeds जर्मिनेट हो जाते हैं, क्योंकि जो मैंने पहले लगाए थे वो इतने टाइम में हो गए थे, ठीक है। तो इनको इस तरीके से हर तरीके से यहाँ पे हम दबा देंगे इसे, जैसे ये है तो जहाँ जहाँ पर ये इसको इस तरीके से हम यहाँ पे दबा देंगे ये, ठीक है। इसी की यहाँ पे ये कोकोपीट का मिक्सचर है पूरा ये ऊपर यहाँ पे। और कोकोपीट में बस थोड़ा सा ध्यान रखना, ऊपर ऊपर की लेयर यहाँ पे सूख जाती है हल्की सी, तो हमें रेगुलर बेसिस पे यहाँ पे मिस्टिंग करते रहना है। यहाँ पे इसको हल्का हल्का दबा दें इस तरीके से ताकि ये सेट हो जाए, क्योंकि इसमें आप पानी डालते रहेंगे ना जब चीज़ जर्मिनेट हो जाएगा तो पानी पूरा देते रहे यहाँ पे, नहीं तो अगर क्या होगा ना पानी की कमी से पौधे मर जाएंगे, छोटे पौधे होते हैं, अगर पानी की कमी रही तो फिर दिक्कत कर सकते हैं यहाँ पे ऐसे में। और जब तक seeds जर्मिनेट नहीं होते तब तक भी पानी पूरा यहाँ पे मॉइस्चर बनाए रखें, मॉइस्चर मत रहे, ज़्यादा गीला मत करना, सोगी मत करना बार बार, सिर्फ मॉइस्चर बना रहे। अभी जैसे मैं एक बार वापस डाल दूंगा, पहले भी मैंने एक बार डाल दिया था seeds लगाने से पहले, तो अच्छे से मैं एक बार डीप वाटरिंग कर दूंगा इसमें, क्योंकि जब भी फर्स्ट टाइम seeds लगाएं तो अच्छे से डीप वाटरिंग करें। उसके बाद देखें कि अभी यहाँ पे जब भी सूखने लगे तब कर दें ये। और ज़्यादा ज़रूरत हो तो सुबह शाम बस इससे यहाँ पे एक बार स्प्रे कर दें ताकि नमी बनी रहे यहाँ पे ऐसे में, तो ये चीज़ का ध्यान रखें। बाकी आराम से उग जाएंगे। अब इसमें देखो ट्रू लीफ सब में आने लगी, इसमें इनमें देखो आप ट्रू लीफ वगैरह आने लगी कहीं कहीं में तो, तो जैसे जैसे ट्रू लीफ आने लगी कि पत्तियाँ काफ़ी अच्छे से तेज़ी से ग्रोथ करेगी इसमें मैं, तो रेगुलर बेसिस पे जो अपडेट देता रहूँगा मैं यहाँ पे इसमें, ताकि आगे भी आपको पता पड़ता रहे कि क्या इसमें कंडीशन चल रही है ऐसे में यहाँ पे। तो वीडियो अगर अच्छा लगा, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेशन रेगुलर बेसिस पे देखने को मिलती रहे। Thank you friends.